नमस्कार, हिंदी आचार्य चैनल की राजनीति शास्त्र की श्रृंखला में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो में बच्चों हम स्टेट लेवल का जो ह्यूमन राइट्स कमीशन होता है, राज्य मानवाधिकार आयोग के बारे में जानकारी हासिल करेंगे। तो चलो बच्चों आरंभ करते हैं। जैसे कि ह्यूमन राइट्स, पिछले वीडियो में भी हमने पढ़ा कि ह्यूमन राइट्स एक्ट उन्नीस सौ तिरानवे में आया था, जिससे कि नेशनल लेवल का ह्यूमन राइट्स कमीशन बना था। इसके साथ ही उसी समय पर स्टेट लेवल का ह्यूमन राइट्स कमीशन भी बना था स्टेट लेवल पर। तो इसके अनुसार उस समय पर जो 26 स्टेट थी उन्होंने अपने अपने स्टेट लेवल के ह्यूमन राइट्स कमीशन को बनाया है और उन्होंने इस चीज़ की ऑफिशियल गैजेट नोटिफिकेशंस भी दी थी। तो स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन जो होता है, राज्य मानवाधिकार आयोग जो होता है, वह अ, अपनी स्टेट के अंडर ही कार्य करता है और स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट इन दोनों चीज़ों को ही देखता है संविधान की। और हालाँकि नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन जिन चीज़ों के बारे में इंक्वायरी ऑलरेडी कर रहा है, तो स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन उन चीज़ों में इंटरफेयर फिर नहीं करता है। और हम देखेंगे कि जो राज्य का मानवाधिकार आयोग होता है, यह भी मल्टी मेंबर बॉडी है, इसमें भी एक चेयरपर्सन होता है, दो मेंबर्स होते हैं। और जो चेयरपर्सन है वह एक रिटायर्ड चीफ जस्टिस होना चाहिए हाई कोर्ट का, आ, आ, और उसके जो उसके जो मेंबर्स हैं वो रिटायर्ड या सर्विंग जजेस होने चाहिए हाई कोर्ट के, या डिस्ट्रिक्ट जज भी हो सकते हैं। और वो सात साल का कम से कम उनके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए डिस्ट्रिक्ट जज का। और ये जो चेयरपर्सन है, जो बाकी मेंबर्स हैं, इन सब की जो अपॉइंटमेंट है वो गवर्नर के द्वारा की जाती है। ये जो चेयरपर्सन है और बाकी मेंबर्स हैं, ये तीन साल के लिए यह कार्य करते हैं और या फिर इनकी जो एज है वो सत्तर साल तक यह कार्य कर सकते हैं। उससे बाद ये रिटायर हो जाएंगे। इसके बाद भी इनकी दोबारा नियुक्ति हो सकती है, रीअपॉइंटमेंट इनकी हो सकती है। और हालांकि यह स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन के साथ साथ ये दूसरी एम्प्लॉयमेंट कर नहीं सकते स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट की। अब आगे देखते हैं कि चेयरपर्सन और जो दूसरे मेंबर्स हैं वो गवर्नर के द्वारा तो अपॉइंट किए जाते हैं, लेकिन उनको हटाया केवल और केवल राष्ट्रपति के द्वारा ही हो सकता है और उसके लिए भी उनको राष्ट्रपति के द्वारा भी उनको तभी हटाया जा सकता है अगर वो दिवालिया हो गए हों और या फिर वो लोग कोई दूसरी नौकरी करने लगे हों या फिर वो मेंटली फिट नहीं हो यह कार्य करने के लिए। और इसके साथ ही प्रेसिडेंट इनके चेयरपर्सन को या दूसरे किसी मेंबर को मिसबिहेवियर के नोट पर भी हटा सकता है। अब देखते हैं इसके फंक्शंस क्या हैं। ह्यूमन राइट्स की जो वायलेशन है उसकी इंक्वायरी करना सुओ मोटो या किसी पिटीशन के द्वारा, और अगर कोई एलिगेशन ह्यूमन राइट्स का हो रहा है किसी कोर्ट में, वहाँ पर भी ये इंटरवीन हो करके अपनी तरफ से बात कर सकते हैं वहाँ। और जेल्स और डिटेंशन प्लेसेस में देखना है, विजिट करना है वहाँ पे कि क्या जो कैदी हैं उनको ह्यूमन राइट्स मिल रहे हैं उनके।
और ह्यूमन राइट्स के फ़ील्ड में रिसर्च करना भी इनका एक कार्य है और एन के साथ में मिलकर भी ह्यूमन राइट्स के फ़ील्ड में काम करना भी इनका कार्य है। अब देखेंगे कि जो ये कमीशन है, इसके पास अपनी शक्तियाँ होती हैं और जो शक्तियाँ एक सिविल कोर्ट की होती हैं वो ही इसके पास भी होती हैं और ये भी जुडिशल कैरेक्टर का कार्य करता है। और इसके साथ ही ये स्टेट गवर्नमेंट को रिकमेंड भी कर सकता है कॉम्पेंसेशन जो विक्टिम को दिए जानी है उसके बारे में और ये रिकमेंडेशन कर सकता है कि प्रोसिक्यूशन किसी तरह से किसी गिल्टी अगर पब्लिक सर्वेंट के द्वारा कोई गलती हुई है तो। और इसी तरह से ये सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट से भी कुछ अगर इसको ज़रूरत है तो वहाँ से डायरेक्शन प्राप्त कर सकता है, ऑर्डर या रिट्स प्राप्त कर सकता है। हालाँकि इन चीज़ों से हमें ये पता चलता है कि ये जो स्टेट लेवल का ह्यूमन राइट्स कमीशन है, यह भी रिकमेंडरी रिकमेंडेटरी ही नेचर में है। इसके पास पनिश करने के लिए कोई अधिकार नहीं है वायलेटर्स को, ह्यूमन राइट्स का अगर वायलेटर जो हैं। लेकिन फिर भी हम ये जानते हैं कि इसकी रिकमेंडेशन बाइंडिंग तो नहीं होती, लेकिन फिर भी सरकार इनकी बात को सुनती ज़रूर है। आगे हम देखते हैं कि जो कमीशन है यह भी अपनी सालाना वार्षिक रिपोर्ट जो है वो देता है स्टेट की सरकार को और इसको आगे राज्यपाल जो होते हैं वो आगे अपनी विधानसभा और विधान परिषद के सामने भी रखते हैं। और प्रोटेक्शन ऑफ ह्यूमन राइट्स के लिए 1993 में establishment of human rights court भी होना चाहिए 1993 के एक्ट के अनुसार ही हर एक ज़िले में, ताकि जल्दी से जल्दी ह्यूमन राइट्स की वायलेशन का ट्रायल हो सके। और ये ऐसे कोर्ट्स बनाए भी गए हैं। अब देखते हैं 2019 में जो अमेंडमेंट एक्ट आता है, ह्यूमन राइट्स प्रोटेक्शन का जो एक्ट है, इसके अनुसार एक व्यक्ति जो सुप्रीम कोर्ट का जज है वह नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के साथ में भी एलिजिबल होता है। इसके साथ ही the members national human rights जो कि बहुत ही जानकारी रखते हैं ह्यूमन राइट्स के बारे में, दो से उनको बढ़ाकर तीन कर दिया गया है और तीन में से एक एक स्त्री होनी चाहिए। और इसमें जो चेयरपर्सन है national commission of B Cs and child rights and commissioner of disabilities, वो एक्स ऑफिशियल मेंबर्स होते हैं नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के। इस एक्ट के अनुसार हम पढ़ चुके हैं इसे। और state human rights commission human rights की अगर बात करता है तो सेंट्रल गवर्नमेंट भी वहाँ पर इंटरफेयर कर सकती है। uh, मतलब अगर कोई कार्य नेशनल ह्यूमन राइट्स के द्वारा जाँच किया जा रहा है तो वहाँ पे स्टेट लेवल का ह्यूमन राइट्स कमीशन काम नहीं करेगा वहाँ पर। और उसके बाद हम देखते हैं कि एक secretary general national human rights commission का वो सभी एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल पावर्स को देखेगा जो कि चेयरपर्सन के कंट्रोल में होती हैं। और एक सेक्रेटरी होता है स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन का जो कि सारी एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल पावर्स को देखेगा। और इसी तरह से एक सेंट्रल गवर्नमेंट भी स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन को Um, अब यहाँ पर ये देखेंगे कि जो चेयरपर्सन होता है नेशनल कमीशन का फॉर बी सीज एंड इन सब के एक्स ऑफिशियल मेंबर्स होते हैं। तो मतलब नाइन दो हज़ार उन्नीस का जो अमेंडमेंट एक्ट है उसमें भी बहुत सारी प्रोविजंस राज्य मानवाधिकार आयोग के पास दी हैं। तो अब हमको समझ में आ गया है कि जो कार्य यूनाइटेड नेशन के ह्यूमन राइट्स का है वही हमारे केंद्र सरकार के स्तर पर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के द्वारा किया जाता है और वही कार्य यहाँ पर राज्य लेवल पर राज्य मानवाधिकार आयोग के द्वारा किया जाता है। कार्य क्या है कि इंसानों को इंसानों का हक मिले, वो जो हक हर एक इंसान को मिले हैं वह हर एक इंसान को मिले। तो आशा करती हूँ कि आपको आ, मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हिंदी आचार्य।